Good morning students, your next question है probability. A child has a die whose two six faces show the letter as given below A B C D E A. तो आपने निकालना है डाई को एक बार फेंका गया probability of getting of probability of A. A की प्रोबेबिलिटी ए कितनी बार है? टू टाइम्स। टोटल कितने हैं? सिक्स। तो टू बाई सिक्स हो गया आपके पास वन बाई थ्री। फिर आपने निकालना है probability of D. Probability of D निकालने के लिए डी कितनी टाइम्स है आपके पास? एक वन टाइम, तो वन अपॉन सिक्स हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका <clears throat> Uh, a lot consists of 144 ball pens, which 20 are defective and the others are good. Nuri buy a pen if it is good, and he will not buy if it is not uh, good. The shopkeeper draws one pen at random and give it to her. What is the probability that she will buy it? क्या था 144 बॉल पेन्स, उसमें 20 डिफेक्टिव थे। अगर 144 बॉल पेन्स हैं, 20 डिफेक्टिव हैं, तो आपके पास 124, 124 ऐसे हो गए जो बढ़िया वाले हैं, ठीक है। वो एक पेन खरीदेगी अगर वो अच्छा है तो बाइंग की प्रोबेबिलिटी होगी 124 अपॉन में 144, इसको कट कर देंगे 31 बाई 36। और not buying की हो जाएगी आपके पास 20 अपॉन 144, इसको कट करके सॉल्व कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा 5 बाई 36, क्योंकि डिफेक्टिव हो गया तो वो खरीदेगी नहीं। डिफेक्टिव कितने हैं? 20, ठीक है, 144 टोटल थे इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, a game consist of tossing a 1 rupee coin 3 times and nothing its outcome each time. Hanif will lose if all the tosses give the same result. Uh, sorry, Hanif will Hanif wins if all the tosses give the same result, there three heads or three tails, and loses otherwise. Calculate the probability that Hanif will lose the game. क्या था? 1 रुपी कॉइन को 3 टाइम टॉस किया गया तो 3 टाइम टॉसिंग की सैम्पल स्पेस आपके पास ये बनती है। ये कैसे बनती है मैंने आपको पहले ही बताया। 2 टाइम्स, uh, के सैम्पल स्पेस को लिख के एक बार एच लगा दीजिए, एक बार टी लगा दीजिए पीछे। फिर उसने कहा है कि हानिफ विन करेगा अगर वो सेम रिजल्ट देगा, लूज़ करेगा अगर वो सेम रिजल्ट नहीं देगा। हनीफ will lose, losing की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी जब वो सेम रिजल्ट नहीं देगा, यानी कि 1 2 3 4 5 6 केसेस में। और विनिंग की क्या हो जाएगी अगर पूछा भी हो क्वेश्चन में तो टू बाई एट, लूजिंग की होगी सिक्स बाई एट। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपके पास, अगर डाई को फेंका गया है, डाई को ट्वाइस टाइम थ्रोन किया गया है, प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है अगर 5 will not come up either time and 5 will come up at least once. 5 एक बार भी ना आए और या 5 कम से कम एक बार आए। अब 2 टाइम्स थ्रोइंग की होती है हमारे पास कॉइन की, डाइस की सैम्पल स्पेस ये वाला 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 2 1 ऐसे, इस तरह आपके पास सिक्स थर्टी सिक्स आउटकम्स आएंगे, ठीक है। अब इसने कहा 5 will not come up either time, 5 एक बार भी ना आए, तो ये जो आप 5 वाले हैं वो सारे छोड़ देंगे आप, ये सारे, सॉरी ये सारे और 5 वाले, तो आपके पास टोटल कितने रह जाएंगे 25 पीछे, तो 25 बाई 36। फिर इसने कहा 5 will come at least once, 5 कम से कम एक बार आए, 1 2 3 हो गया, 4, ये 5, फर्स्ट केस में ये भी छोड़ना था हमारे पास, और ये 6 केस, तो टोटल 11 केस हो गए हमारे पास जब कम से कम 5 एक बार तो आता ही है, दो बार भी आ सकता है। एटलीस्ट वंस का मतलब कम से कम एक बार आए, दो बार भी आ सकता है।
ये था आपका प्रोबेबिलिटी चैप्टर। नेक्स्ट मैंने अब आपका शुरू किया है स्टैट चैप्टर नंबर फिफ्टीन, फोर्टीन सॉरी। इसमें क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन आपने मीन फाइंड करना है और आपको मीन के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं, उसमें से इस बार आपके पास हैं शॉर्टकट और डायरेक्ट मेथड। ठीक है, जैसे मैंने फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस किया है, मीन आपने लास्ट ईयर भी किया हुआ है, वही टॉपिक है सेम आपका। हम्म, एक सेकेंड स्टेटमेंट निकाल ली, ली हूँ मैं, आपके पास क्वेश्चन है। हाँ, जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट डिस्कस किया है, a survey was conducted by a group of students, uh, as a part of their environment awareness program in which they collected the following data regarding the number of plants in 20 houses in a locality and the means of the plants, plants per house. देखो मीन फाइंड करने के लिए पहले मैंने अगर आपके पास शॉर्टकट लगाया, सॉरी डायरेक्ट मेथड कब लगाते हैं, जब कैलकुलेशन ईजी होती है, बहुत छोटे नंबर होते हैं, उनको मल्टीप्लाई करना आसान होता है। नंबर ऑफ आपको यहाँ पे दिए हुए प्लांट्स, ठीक है, उसके बाद नंबर ऑफ हाउसेस दिए हुए हैं। तो पहले आप इसको क्या लेट कीजिए, एक्स आई निकाल लीजिए। एक्स आई कैसे निकलेगा, इन दोनों की mid value zero plus two by two one, two plus four by two six by two that is three. तो वन थ्री, अब इनमें कितना गैप है, टू टू का, तो उनमें भी टू टू का गैप लगा दीजिए। One three five seven eleven thirteen, corresponding number of houses को एफ लेट कर लिया। अगर हम डायरेक्ट मेथड लगाते हैं तो एफ आई को एक्स आई से मल्टीप्लाई करते हैं, वन को वन से, थ्री को टू से, फाइव को वन से, सेवन को फाइव से, नाइन को सिक्स से, इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे कैलकुलेशन करना आसान हो गया बिल्कुल, क्योंकि छोटी छोटी कैलकुलेशन ही है। तो टोटल कर लीजिए one sixty two, total of F I कर लीजिए ट्वेंटी। तो मीन का मेथड होता है, मीन को डिनोट करते हैं एक्स बार से, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है sigma F I X I upon में sigma F I. Sigma F I X I क्या हो गया one sixty two, sigma F I हमारे पास क्या है ट्वेंटी, दोनों को डिवाइड करके हमारे पास आ गया eight point one plants. Got it. अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है जिसमें मैंने आपको शॉर्टकट मेथड बताया है। इसमें क्या था, cons-, uh, consider the following distribution of daily wages of the fifty workers in a factory, mean wages find out करनी है। डेली वेजेस गिवन है क्लास इंटरवल की फॉर्म में, नंबर ऑफ वर्कर्स गिवन है। पहले आप एक्स आई निकाल लीजिए, दोनों को ऐड कीजिए और हाफ कीजिए, वन टेन आ गया। यहाँ पे बीस बीस का गैप है तो यहाँ ट्वेंटी ट्वेंटी का गैप बना दीजिए। एक निकालने के बाद बाकी सारे निकल जाते हैं, one ten, one thirty, one fifty, one seventy, one ninety, इस तरह से। कॉरस्पॉन्डिंग एफ आई ये हो गया गिवन है क्वेश्चन में। शॉर्टकट में हमें अज्यूम मीन लेट करना पड़ता है। ये कितने नंबर आपके पास, फाइव, तो इसको ए लेट कर लीजिए। इक्वल नंबर ऑफ टर्म ऊपर से छोड़ दी, इक्वल नंबर ऑफ टर्म नीचे से छोड़ दी, तो बीच वाली जो वैल्यू बच गई वो आपकी ए हो गई। अब डी आई कैसे निकलेगा, X I minus A, one ten minus one fifty that is minus forty, one thirty minus one fifty that is minus twenty, one seventy minus one fifty, sorry one fifty minus one fifty that is zero, one seventy minus one fifty that is twenty, one ninety minus one fifty that is forty. X I minus A का मतलब जितने भी आपके पास मिड वैल्यूज आए हैं उसमें से जित-, आपने जो अज्यूम्ड मीन लेट किया है उसको माइनस कर दीजिए।
फिर उसके बाद आपने क्या करना है, F I D I find out करना है। एफ आई डी आई कैसे निकलेगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई। जो काम एफ आई एक्स ही कर रहे थे वो काम एफ आई डी आई करेंगे। Twelve into forty minus four eighty, fourteen into minus twenty minus two eighty, eight into zero zero, six into twenty one twenty, ten into forty four hundred. अब माइनस वाले अलग प्लस कर लीजिए, प्लस वाले अलग प्लस कर लीजिए, जो आंसर आएगा उनको फिर माइनस कर दीजिए, आपके पास माइनस टू फोर्टी आ जाएगा। जैसे आपके पास minus four eighty minus two eighty है, ठीक है, इनको आप अलग प्लस कर लीजिए, इनको अलग से ऐड कर लिया, आपके पास सेवन सिक्सटी आ गया। नीचे पाँच सौ बीस हैं, उनको अलग से कर लिया। अब इन दोनों का माइनस करके माइनस वाला बड़ा है तो माइनस टू फोर्टी आ गया। अब इसमें मेथड होता है X bar equal to A plus sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई। ए है assume mean one fifty, sigma F I D I minus two forty, नीचे सिग्मा एफ आई आप प्लस कर लीजिए इनको फिफ्टी, सॉल्व करके आपके पास आ जाएगा one forty five point two zero, ठीक है। नेक्स्ट मैंने एक क्वेश्चन डिस्कस किया है, क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसमें क्या है डिस्कस करने का पर्पस, बाकी क्वेश्चन सेम ही है सारे। इसमें आपको डेली पॉकेट अलाउंसेस गिवन थी, उम, हाँ, चिल्ड्रन की, अ, किसी चिल्ड्रन लोकेलिटी के चिल्ड्रंस हैं। उम, the following distribution show the daily pocket allowances given to children of a locality. The mean pocket allowance is rupees eighteen. Find the missing frequency F. इस क्वेश्चन में क्या अलग है, इसमें आपको एक एफ मिस है, आपको अलाउंसेस गिवन है क्लास इंटरवल की फॉर्म में, एक एफ मिस है बट मीन गिवन है। जब ऐसा क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट मेथड ही लगाते हैं। एक्स आई निकाल लिया पहले mid value, F I, F I को एक्स आई से मल्टीप्लाई करके ये आ गया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके सबको। इसमें एक ध्यान रखने वाली बात है, ट्वेंटी को एफ से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी एफ आएगा, और जब आप एफ आई को प्लस करोगे एफ अलग से लिखा जाएगा, बाकी सारे अलग से प्लस होंगे। और जब एफ आई एक्स आई को प्लस करोगे तो ट्वेंटी एफ अलग से लिखा जाएगा, बाकी सारे अलग से। अब इस क्वेश्चन में मीन गिवन है एटीन, इसका फॉर्मूला होता है sigma F I X I upon में sigma F I. Mean eighteen है, sigma F X F I X I की वैल्यू पुट कर दी और सिग्मा एफ आई की वैल्यू पुट कर दी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, eighteen into forty four, eighteen into F, ये ऐसे seven ninety two minus seven fifty two, twenty F minus eighteen F, तो ये हो गया two F equal to forty, तो एफ की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, ट्वेंटी आ गई। गॉट it. ये तो था मैंने आपसे डिस्कस किया मेन। अब नेक्स्ट टॉपिक, बाकी क्वेश्चन आप खुद करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रही हूँ आपको, मोड। मोड में हमारे पास क्या है, मोड का मतलब आपको पता ही है, जहाँ पे हमारे पास क्या होता है, हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी होती है, ठीक है। अब हमने क्लास इंटरवल, मतलब कॉन्टीन्यूस सीरीज़ आपको गिवन है, कॉन्टीन्यूस सीरीज़ में आपने मोड फाइंड आउट करना है। कॉन्टीन्यूस सीरीज़ के अंदर क्वेश्चंस गिवन है तो उनके, अ, उसमें आपने मोड वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जैसे मैंने क्वेश्चन डिस्कस किया है, फर्स्ट ही है फोर्टीन पॉइंट टू का।
The following table shows the age of the patients admitted in a hospital during a year. Age given है आपको, नंबर ऑफ पेशेंट्स गिवन है, find a mode and mean भी फाइंड करना है, मीन आप फाइंड कर लेंगे। उसके बाद आपने कंपैरिजन जो करना है वो आप करेंगे। मैंने सिर्फ मोड मोड डिस्कस किया है। एज गिवन है, नंबर ऑफ पेशेंट्स गिवन है आपके पास। तो मोड बिल्कुल सिंपल है। सिंपल डाटा में तो हम जो बड़ा एफ होता है उसके अकॉर्डिंग निकाल देते हैं। क्लास इंटरवल लिख दिया, नंबर ऑफ पेशेंट्स लिख लिए। इसमें भी आपने फॉर्मूला ये है मोड का, L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H. H यानी कि gap of the class interval, कई इसको आई भी बोलते हैं। एफ वन क्या होता है, जो आपके हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी होगी उसको आप एफ वन मानेंगे, पूरा एफ में जो बड़ा एफ होगा उसके ऊपर वाले को आप मानेंगे एफ जीरो और उसके नीचे वाले को आप मानेंगे एफ टू। तो हाईएस्ट तेईस है तो एफ वन हो गया तेईस, एफ जीरो इसके ऊपर वाला twenty one, two F one तेईस का double forty six, F zero twenty one, F two fourteen. L क्या होगा, जो एफ वन के सामने वाला लोअर लिमिट होगा थर्टी फाइव इंटू गैप कितने कितने का यहाँ पे टेन टेन का। तो इसको आप सॉल्व करेंगे, थर्टी फाइव प्लस इनको माइनस करके टू आ गया, टू इंटू टेन, नीचे forty six minus twenty one minus fourteen को करके आ गया eleven, thirty five plus twenty upon eleven, LCM लेंगे, इलेवन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई किया, three eighty five plus twenty upon eleven that is equal to four zero five upon eleven. Answer divide करके आ जाएगा थर्टी सिक्स पॉइंट एट। इसके भी सारे क्वेश्चन सेम है आपके पास। एक मैंने फिफ्थ क्वेश्चन डिस्कस किया है, इसमें भी सी आई गिवन था आपको, class interval, number of batsman given थे, तो अपने मॉड वैल्यू फाइंड करनी थी। सबसे बड़ा एफ कौन है, एटीन, उसको एफ वन मान लिया, उसके ऊपर वाले को एफ जीरो, उसको नीचे वाले को एफ टू। तो फॉर्मूला वही है, F one plus F sorry L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H. L lower limit हो गई फोर थाउजेंड, एफ वन हो गया एटीन, एफ जीरो हो गया four, two F one thirteen, eighteen into two thirty six, F zero four, F two nine into gap कितने का है थाउजेंड का। तो four thousand, eighteen minus four fourteen, fourteen into thousand हो गया fourteen thousand, thirty six minus four thirty two, thirty thirty two minus nine twenty three. तो सॉल्व करके आ गया आपके पास ninety two thousand plus fourteen thousand upon twenty three, solve करके आएगा one zero six thousand upon twenty three, that is equal to four six zero eight point six nine. Got it. तो इस तरह से मैंने आज आपको मॉड और मीन दोनों डिस्कस किए हैं, दोनों एक्सरसाइज हो जाएंगी। कोई डाउट हो तो पूछिए। Thank you all.